मूर्ख है क्या देश की जनता? आपने सिर्फ जुमला देना है, आपको रावण कहा जाता है, आपको धृतराष्ट्र किया जाता है। मुंह में राम बगल में छुरी, छलने का काम MODI ने जो किया, देश में आपने हिंदू मुस्लिम का भय पैदा किया। अमित शाह तो दिए दिए ना, जुमला था, पंद्रह लाख का जुमला था, सौ स्मार्ट सिटी जुमला था। क्या किया इन्होंने, क्या किया इन्होंने? सिर्फ इन्होंने देश की राष्ट्रीय संपत्ति को बेचकर ADANI और अंबानी के हवाले करने का काम किया। MODI जी ने दोनों हाथ से लुटाने का काम किया।
MODI जी
इसे जेब कतरा ही कहा जाता है। देश का सबसे बड़ा पनौती, देश का सबसे बड़ा धृतराष्ट्र, देश का सबसे बड़ा रावण, देश का सबसे बड़ा मीडिया मैन, देश का सबसे बड़ा जुमलेबाज। इतिहास हमने खूनों से रचा है, इतिहास हमने बनाया है। देश को गुमराह करने की बात कर रहे हैं, देश को गुमराह करने की बात करते हैं।
वो देश को
देश का सबसे गंदा प्रधानमंत्री है और 2024 में इसका परिणाम गुजरात के लोग भी दे देंगे। किसी राज्य में इतना दारू नहीं बिकता है जितना गुजरात के अंदर दारू बिका जा रहा है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम वतन हम नाम है, और जो करे इनको जुदा मजहब नहीं इल्जाम है। और आज ही चाहे योगी जी हो, चाहे आरएसएस हो, चाहे इनके गोबर भक्त हो, हमेशा तोड़ने का काम करते हैं। 2024 में जुमलेबाज, ये फेंकूबाज, ये रावणबाज, ये धृतराष्ट्रवाद, ये पनौतीवाद मुक्त करके भारत को पूर्ण स्वतंत्र करेंगे और INDIA को जिताएंगे।
नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. जिस तरीके से राहुल गांधी ने जेब कतरा बोला है नरेंद्र MODI को, ADANI को और अमित शाह को, कहाँ तक सही है ये कहना जेब कतरा इन नरेंद्र MODI को भी? इन्हीं से हम बात करेंगे। KULDEEP YADAV जी हैं हमारे साथ, इनसे हम बात करेंगे कहाँ तक सही है जेब कतरा कहना नरेंद्र MODI जी को।
देखिए, देश के युवाओं की आशाओं की हत्या करना, उनकी देश के किसानों की आशाओं की हत्या करना, देश की बहन बेटियों की आशाओं की हत्या करना, उनके हकों को छीनकर अपने दोस्तों में बांटना, तो इसे जेब कतरा ही कहा जाता है। तो राहुल गांधी जी एक दिशा दे रहे हैं जो देश की जनता जान रही है कि राहुल गांधी जी क्या कहना चाहते हैं। आप प्रधानमंत्री MODI जी का राजस्थान में जब स्पीच दे रहे थे, मंच पर खड़े होकर, मूर्खों के सरदार, राहुल गांधी जी आप मूर्खों के सरदार लगते हैं, राहुल गांधी आपको पप्पू लगते हैं, राहुल गांधी आपको रावण लगते हैं। और जब राहुल गांधी जी बता देते हैं कि अरे भाई बदला थोड़ी लिया जा रहा है, राहुल गांधी जी सत्य की मूर्त है, राहुल गांधी जी सत्य की बात करते हैं और संसद के अंदर करते हैं।
तो क्या बदला लिया जा रहा है इस तरीके से कह के? हाँ।
और MODI जी कहते हैं जरा कैमरा बंद कर दो, जरा माइक बंद कर दो। राहुल गांधी जी की आवाज जो है देश तक ना पहुंचे, देश तक पहुंच जाएगी तो चोरी का पता चल जाएगा। अरे राहुल गांधी जी पूछते हैं एक सौ चालीस हजार करोड़ रुपया जो आपके दोस्त बैंकों का लेकर भागे हैं वो कब वापस आएगा? आप तो काला माल लेके आने वाले थे ना, काला धन वापस ले आने वाले थे ना, वो काला धन कहाँ गया? दो करोड़ नौकरी कहाँ गया? ADANI जो कोयला लेके आए विदेशों से उसको डबल रेट में बेचे, बत्तीस हजार करोड़ का घोटाला, उसको ईडी और सीबीआई क्यों नहीं कर रही? ये पनौती, आज पनौती ट्रेंड हो रहा है, ठीक है। तो मैं तो धृतराष्ट्र कई बार बोल चुका हूँ और रावण भी बोल चुका हूँ, क्योंकि भाई जैसा आप रोल करोगे, आप प्रधान सेवक हो और देश में जो आप छवि देश के सामने रखोगे, देश की जनता आपको उसी छवि से बुलाएगी।
लेकिन साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं ना राहुल गांधी जी कि MODI जी का काम है ध्यान भटकाना और अमित शाह का काम है, अ, ऐस-, अ, नहीं ADANI का काम है पैसे ले जाना और अमित शाह का काम है किसी को पता ना चल पाए, ये भी कहा जा रहा है।
हाँ। तो सही बात है। लास्ट में अमित शाह जी बोलते हैं आके मंच पे कि भाई पंद्रह लाख खाते में देना जुमला था, हर पार्टी कहती है। अभी महिला शक्ति पे आरक्षण बिल पे बोले और संसद आपातकाल संसद बुला लिया गया। अरे सब पगला गए, देखे भैया कोई आतंकवादी घुस गया है क्या, कोई देश हमारे देश पे चढ़ाई कर रहा है क्या? और पता लगा कि महिला आरक्षण बिल। आप नोटबंदी बारह बजे रात को कर देते हो, आप दो हजार का नोट भी बंद कर देते हो, आप कोरोना काल लागू कर देते हो, आप उसके बाद जब देश की महिलाओं की बात आती है तो फिर आप उस पर प्रश्न करने की बात करते हो, जनगणना की बात करते हो। मूर्ख है क्या देश की जनता? आधार कार्ड बना है, बना है कि नहीं? पैन कार्ड बना है, बना है कि नहीं? आपका डेट ऑफ बर्थ उस पर लिखा है, लिखा है या नहीं लिखा है? तो जाति जनगणना किस बात की? आधार कार्ड किसी राज्य में बना है, एक राज्य में तो बना नहीं, पूरे भारत में बना है तो हो गया। अरे पांच साल के बच्चों को देंगे क्या आप? चार साल के बच्चों को देंगे? ग्रेजुएट सोलह साल अठारह साल इसके उम्र के बाद ही देंगे ना, तो आधार कार्ड उनका बना है। आपको क्या जनगणना करवाने की आवश्यकता है? आप सीधा बिल को लागू कर देते। सारी विपक्ष पार्टियां समर्थन दी ना, दी या नहीं दी? तो कहाँ आपने करना है? आपने सिर्फ जुमला देना है, आपने हिंदू मुस्लिम करना है। आपके पास क्या है? आपके पास राइट्स क्या है? आप किसी भी मंच पे, किसी भी राज्य में आप जाके क्या बोल रहे हैं कि मैंने क्या किया, आपने क्या किया? डेढ़ साल किसानों की आपने बद्दुआ लेने का काम किया। आपने क्या किया? मणिपुर में बहन बेटियों को जलता हुआ छोड़ दिया और आज भी जल रहा है। आपने बद्दुआ लिया। आपको रावण कहा जाता है, आपको धृतराष्ट्र किया जाता है। आपकी गोदी मीडिया, आप जैसे मीडिया वालों ने राहुल गांधी जी पे कोई कसर छोड़ा है? छोड़ा है? राहुल गांधी जी को बोलने नहीं आता है। राहुल गांधी जी पप्पू हैं, राहुल गांधी जी मूर्ख हैं, राहुल गांधी जी अपनी पार्टी के सबसे बड़े नाशक हैं। कहते थे ना, कितना पैसा लगाए ये देश की जनता का टैक्स का पैसा केवल CONGRESS की छवि खराब करने के लिए लगाया गया। और राहुल गांधी जी तो सच्चे हैं, वो तो एक मानवता के मूर्त है।
और वो जब बोल देते हैं कोई चीज़,
मानवता के मूर्त MODI जी हैं। MODI जी को देखिए ना, काम करे, किसानों की बात कर रहे हैं आप।
देखिए
2014 के बाद किसानों के लिए उन्होंने ही काम करा है।
मानवता का मूर्त जो नकली चेहरा लगा के आए थे, मुँह में राम बगल में छुरी लेके आए, बनारस में आए, काशी में, और वहाँ से इनको सांसद बनाया गया था। और उसके बाद दो बार छलने का काम MODI ने जो किया, अपनी गोदी मीडिया, ADANI की जितनी भी मीडिया है, इसके माध्यम से झूठ आपने फैलाया, देश में आपने हिंदू मुस्लिम का भय पैदा किया। आज देश की जनता समझ गई है। आज देश की जनता को हॉस्पिटल में दवा चाहिए, आज देश की जनता को विद्यालय में टीचर चाहिए, आज देश की जनता को अपने बेटी और बेटियों के लिए नौकरी चाहिए, आज देश की जनता को अपना बॉर्डर सुरक्षित चाहिए, आज देश की जनता कहाँ दे रहे हैं?
तो नौकरी मिली नहीं है क्या?
हाँ
दो करोड़ रोज़गार की बात कर रहे हैं वो।
मिला। अमित शाह तो दिए दिए ना, जुमला था, पंद्रह लाख का जुमला था, सौ स्मार्ट सिटी जुमला था। क्या किया इन्होंने, क्या किया इन्होंने? सिर्फ इन्होंने देश की राष्ट्रीय संपत्ति को बेचकर ADANI और अंबानी के हवाले करने का काम किया, जो सत्तर साल में CONGRESS पार्टी ने देश को समर्पण करने का काम किया। और CONGRESS के ही नेता अपने शरीर का, अपने खून का बलिदान देकर इस देश को बनाने का काम किया। MODI जी ने दोनों हाथ से लुटाने का काम किया।
MODI जी ने नौ साल में कर दिखाया है, वो सत्तर साल में CONGRESS नहीं कर पाई।
अरे क्या किया आप बताइए, किया क्या? आप दस काम गिना दिए
विश्व में डंका बज रहा है, आयोजन जो योजनाएँ चलाई है वो देखिए ना।
तो विश्व में डंका तो बज रहा है, पूरे देश में बज रहा है। देश का सबसे बड़ा पनौती, देश का सबसे बड़ा धृतराष्ट्र, देश का सबसे बड़ा रावण, देश का सबसे बड़ा मीडिया मैन, देश का सबसे बड़ा जुमलेबाज और सब पता, देश का सबसे बड़ा विक्रेता।
तो मैच हार गई तो इसमें नरेंद्र MODI की क्या गलती जो उनको पनौती बोल रहे हैं राहुल गांधी?
और अरे भाई मैं तो मैच देखता नहीं, अब मैं जिस देश का हो रहा था उस देश के कप्तान ने वर्ल्ड कप पे किस प्रकार से पैर रखकर उसकी गरिमा को बताने का काम किया। और मैं हिंदुस्तान की जनता से पूछना चाहता हूं, जितना आप क्रिकेट से प्रेम करते हैं, जितनी देशभक्ति के लिए अंधभक्त बन जाते हो, जितना आप हिंदू मुस्लिम बनने पे, सनातनी बनने पे आप अपने आप को गुमराह हो जाते हो, आप अपने देश की राइट्स को भूल जाते हो, इसी प्रकार से आपको ये आरएसएस और बीजेपी के लोग और गोबर भक्त आपको यूज कर लेते हैं। आपको पता है मैच पे सट्टा लगाया गया था और MODI और अमित शाह अपने दोस्तों के जेबों में पैसा भेजने के लिए एक नया रास्ता अपनाया था।
आपको कैसे पता मैच में सट्टा लगाया गया था?
अरे भाई क्या देश की जनता बताती है? अरे जब देश की जनता के बीच में बैठते हैं, MODI की तरह थोड़ी ना है कि एक महीने का पूरा आपको जो भी मैंने किया आप चौक चौराहों पे मुझे बोलना, मैं आके जवाब दूंगा। दस साल में किसी नेशनल मीडिया पे MODI जाकर एक भी इंटरव्यू दिए हो, किसी भी पत्रकार को आप गए हो क्या? गए हो कभी इंटरव्यू लेने? जाओ, अरे उसका नेता तुम्हारा कैमरा तोड़ देगा, उसका नेता आपका सम्मान नहीं करेगा। लेकिन CONGRESS ने सदैव देश की गरिमा और देश की अखंडता और देश की वर्चस्व को बढ़ाने का काम किया। और ये नौ साल दस साल में आप बताइए 2014 के बाद से 2023 तक क्या कोई वर्ल्ड कप हमारे देश में आया? CONGRESS के समय में इतिहास तो हमने रचा है, इतिहास हमने खूनों से रचा है, इतिहास हमने बनाया है। क्या बीजेपी के राज्य में किसी की गरिमा बढ़ी? हमारे देश की गोल्ड मेडलिस्ट बेटियों का बेटियों का मनोबल तोड़ा है आपने। आप ही बोलते थे ना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और MODI तो बोलते थे बेटी पटाओ। और जब बेटियां न्याय मांगी, न्याय मिला। हमारे देश के खिलाड़ी हों, चाहे युवा हों, चाहे हमारे देश की बेटियां हों, इनके मनोबल को तोड़ने का काम किया है। अरे जब देश का हमारे पूर्व सैनिक दो साल से बैठे हैं JANTAR MANTAR पे, जिस देश का प्रधान सेवक प्रधानमंत्री अपने देश की फौज की बात ना सुनता हो, उस देश की क्या दशा होगी। CHINA कितनी जमीनों पे हजारों किलोमीटर, हजारों मीटर हम होता काफी जमीनों पे कब्जा कर लिया। राहुल गांधी जी जब लद्दाख जाते हैं, बताते हैं, तो उस समय क्यों नहीं हमारे देश के प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री और जो पनौती है उस पे एक्टिव क्यों नहीं होते? एक तरफ तो बोलते हैं स्वदेशी चीज अपनाओ, जो किसान के यहाँ, हम किसान के बेटे हैं, हमारे यहाँ यूरिया जो होता है made in you China urea होता है और उस पर MODI का फोटो छपा होता है। ये देश को गुमराह करने की बात कर रहे हैं, देश को गुमराह करने की बात करते हैं।
वो देश को गुमराह नहीं कर रहे हैं, देश को सही दिशा दिखा रहे हैं, सही जगह लेके जा रहे हैं, विकास कर रहे हैं।
हाँ, बहुत सही बात। दो, दो साल तक ताली और थाली खूब बजाए ना, और अपने गांव के बहन बेटियों के चचा ताऊ के लाशों को नहीं छुए थे आप ही सब। अभी मैं महाराष्ट्र में 8 नवंबर के था दिन पहुंचा और रात के समय मैं कर्नाटका निकल रहा था, और जब महाराष्ट्र थाना से निकला, मुलुंड ऐरोली होते हुए जा रहा था, रास्ते में गुजरात से कुछ युवा लोग वहां पे नौकरी कर रहे हैं और उनकी नौकरी क्या है सुन लीजिए। उनकी नौकरी है जो भी ड्राइवर है उनको गाड़ी रोको और उनसे अपने मुंह पे फूंक मरवाओ। क्या मरवाओ? फूंक मरवाओ। और दो साल पहले इसी मुंह से कोरोना निकल जाता था, मुंह पहले ढक लो और ड-, नहीं ढकोगे तो डंडे खाने पड़ेंगे। आज कोरोना नहीं है। अरे मूर्ख बना रहे थे देश को। और जब मैंने उनसे पूछा अगर कोई अगर फूंक मार दिए कोरोना का कीड़ा तुम्हारे मुंह पे चला गया, नाक द्वारा तुम तो मर जाओगे, तब उसने क्या उत्तर दिया आपको जानना चाहिए। उसने उत्तर दिया कि भाई अपने पेट के लिए नहीं, अपने परिवार को पेट पालने के लिए आज गुजरात से मैं महाराष्ट्र में आया हूं और ये देश का सबसे गंदा प्रधानमंत्री है और 2024 में इसका परिणाम गुजरात के लोग भी दे देंगे। और आपके चैनल के माध्यम से मैं एक और खुलासा करना चाहता हूं। मैं 10 दिन गुजरात में भी रहा, अहमदाबाद, राजकोट, गांधीधाम, कांडला, सूरत, मैं कई जिलों में गया और वहाँ पे मैंने देखा एससी, ओबीसी, आदिवासी लोग सबसे ज़्यादा अगर प्रताड़ित हैं 28 राज्य 29 राज्यों में उनतीसवां राज्य गुजरात में है और इनके जमीनों को जबरन कब्जा करके उद्योगपतियों को देने का काम ये बीजेपी की सरकार, जो डबल इंजन की सरकार गुजरात में है, वो कर रही है।
वो डबल इंजन की सरकार ऐसे ही नहीं बोलती है, डबल इंजन की सरकार के साथ डबल विकास।
अरे डबल विकास क्या है, एक बार आप जाएँगे आपको पता लगेगा किसी राज्य में इतना दारू नहीं बिकता है जितना गुजरात के अंदर दारू बिका जा रहा है। और जितना भ्रष्टाचार आप गुजरात के अंदर पाएँगे किसी जगह नहीं पाएँगे। वहाँ एससी, ओबीसी, आदिवासी, दलित थाने तक नहीं पहुँचने दिए जाते हैं, वहाँ पे थाने तक नहीं पहुँचने दिया जाते हैं, उनको डराया जाता है, उनको धमकाया जाता है।
पर वो तो कहते हैं ना कि वो खुद ओबीसी हैं और यही दलित वर्ग का साथ देते हैं, उन्हीं के लिए काम करते हैं।
योगी जी और MODI जी देश की जनता के सामने एक्सपोज हो चुके हैं। ये सिर्फ धर्म पे राजनीति करते हैं और इनसे कोई देश का विकास होने वाला नहीं है। ये सिर्फ आपस में भाईचारा को ख़त्म करने का काम करते हैं। और अगर राम राज्य की बात करते हैं, राम राज्य महात्मा गांधी ने कायम किया था, रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम, और पूरा देश उनके साथ चला था। और महात्मा गांधी जी के टोले में से एक और आवाज आई थी, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम वतन हम नाम है, और जो करे इनको जुदा मजहब नहीं इल्जाम है। और आज चाहे योगी जी हो, चाहे आरएसएस हो, चाहे इनके गोबर भक्त हो, हमेशा तोड़ने का काम करते हैं। और कभी अंग्रेजों की किताबों में भी ये देखने को मिला है कि फूट करो और राज करो, और ये फूट अब होने वाला नहीं है। आपके चैनल के माध्यम से आज 24 नवंबर है, कल 25 नवंबर में है। मैं एक भारतीय होने के कारण आपसे अनुरोध करूंगा कि 26 नवंबर के दिन संविधान दिवस है, आप अपने घर में संविधान को स्थापित करें और दीपावली की तरह आप संविधान दिवस को मनाएं, बम पटाखे चलाएं। इस ये राइट्स आपको देता है, आपके भविष्य, आपके बच्चों के लिए भविष्य के लिए मजबूत करता है। आप संविधान का पालन करिए। ऐसे हिटलरबाज, ऐसे बुलडोजरबाज और ऐसे भ्रष्टाचारी लोग आपसे कांपना चालू कर देंगे। जिस प्रकार राहुल गांधी जी आंख में आंख डालकर सवाल पूछते हैं और MODI जी कांपते हैं, और गोबर भक्त आप अब मौन हो जाइए। और गोदी मीडिया बहुत बदनाम कर लिया हमारे नेता को। अब हमारे नेता को अगर आप बदनाम करोगे, जिस तरीके से कर्नाटका में आपको जवाब मिला, अब पांच राज्यों से तो तीन दिसंबर के दिन आपको देखने को मिल जाएगा। खुला चेतावनी है, इस बार देश की जनता आपका बहिष्कार कर रही है। और 2024 में ये जुमलेबाज, ये फेंकूबाज, ये रावणवाद, ये धृतराष्ट्रवाद, ए पनौतीवाद मुक्त करके भारत को पूर्ण स्वतंत्र करेंगे और INDIA को जिताएंगे, CONGRESS की सरकार बनाएंगे और राहुल गांधी जी को देश का प्रधानमंत्री बनाएंगे। जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो इनसे हमने बातचीत करी है, कह रहे हैं कि 2024 में INDIA को जिताएंगे, राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनाएंगे। बाकी आपका क्या कहना है हमें ज़रूर बताइएगा और देखते रहें JANHIT AWAZ।